हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम क्लास सेकंड की इंग्लिश बुक मैरी गोल्ड की यूनिट सेवन का एक पोएम पढ़ेंगे, on my black board I can draw. तो पोएम को पढ़ने से पहले हम इसके कुछ word-meaning कर लेते हैं, तो जब वो पोएम में आएंगे तो उनका मीनिंग हमें अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला वर्ड है वाइट। वाइट मीन्स होता है measuring a lot from one side to the other, यानी कि चौड़ा, यानी कि कोई चीज़ चौड़ाई लिए होती है तो उसे हम कहते हैं वाइट। स्टेप्स, स्टेप्स यानी कि सीढ़ियाँ। Lead inside to take inside यानी कि अंदर तक जाते हैं, यानी कि जो चीज़ अंदर की तरफ जाती है उसे हम कहते हैं लीड इनसाइड। चिमनी, चिमनी आपको पता होगा, a pipe through which smoke is carried out, यानी कि वो पाइप जिससे कि स्मोक को बाहर निकाला जाता है, यानी कि घरों में लगे रहते हैं अक्सर पाइप जिससे कि धुआं घर से बाहर निकल सके, पाइप जिससे धुआं निकलता है तो उसे हम कहते हैं चिमनी। फिर देखिए शाइनिंग, शाइनिंग यानी होता है चमकना, और स्ट्रेट एंड टॉल ऊंचा और सीधा। ग्रोइंग अप यानी बढ़ रहा है, यानी कि जो बढ़ता रहता है उसे हम कहते हैं ग्रोइंग अप। तो चलिए पोएम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पोएम है on my black board I can draw. तो चलिए पहले पोएम को पढ़ लेते हैं। On my black board I can draw one little house with one green door, two brown gates that open wide, three red steps that lead inside, four little chimneys painted white, five little windows shining bright, six yellow marigolds straight and tall growing up against the wall. तो ये हमारी poem on my black board I can draw. तो चलिए पोएम को एक बार समझ लेते हैं। तो देखिए इसमें बच्चा बोल रहा है कि ऑन my black board, मैं अपने ब्लैक बोर्ड में I can draw क्या क्या बना सकता हूँ। देखिए I can draw, draw यानी होता है क्या बना सकता हूँ। One little house with one green door, one green door. तो मैंने एक छोटा सा घर बनाया है जिसमें कि एक ग्रीन कलर का डोर बना होगा। देखिए उस बच्चे का एक घर बना रखा है उसने, इसमें ये जो ये डोर है किस कलर का है, ग्रीन कलर का है। फिर देखिए बच्चा क्या कह रहा है और उसने क्या बना रखा है, two, two brown gates that open wide. बोले कि दो ब्राउन कलर के गेट्स हैं that open wide, जो क्या कर रहे हैं ओपन यानी कि बाहर <clears throat> पूरी तरह से खुल जाए, वाइड यानी कि चौड़ा खुल जाते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर देखिए दो गेट दिख रहे होंगे आपको ब्राउन कलर के, ये है गेट जो कि पूरी तरह से खुल जाते हैं, ओपन वाइड। उसके बाद देखिए three red steps that lead inside, और बोला बच्चा कह रहा है कि और मैंने अपने ब्लैक बोर्ड में क्या draw किया है, three, three red steps that lead inside. देखिए तीन सीढ़ियाँ बनाई हैं जो कि अंदर की तरफ जा रही हैं। ये देखिए ये देखिए तीन सीढ़ियाँ आपको दिख रही होंगी यहाँ पर, जो कि वन टू थ्री जो कि अंदर की तरफ जा रही हैं। उसके बाद देखिए four little chimneys painted white, four little chimneys painted white, देखिए फोर, वो देखिए वन टू थ्री फोर, मतलब चार चिमनी मैंने draw की हैं जो कि किस कलर की draw हुई है सारी, देखिए वाइट कलर से draw हुई हैं, painted white. Five little windows shining bright, और बोले कि पांच लिटिल विंडोज बनाई है जो कि शाइनिंग चमक रही है, बिल्कुल ब्राइट चमक रही है। देखिए पांच विंडो है, वन टू थ्री फोर और फाइव, फाइव लिटिल विंडो भी इसने draw करी है बच्चे ने। और उसके बाद बच्चा कह रहा है कि उसने क्या बनाए हैं, six yellow marigold straight and tall, मतलब कि छः मैरीगोल्ड बनाए हैं। मैरीगोल्ड यानी कि गेंदे के फूल होते हैं जो कि कैसे हैं, स्ट्रेट एंड टॉल यानी कि बिल्कुल सीधे हैं और ऊंचे हैं। देखिए हैं one two three four five six, six marigold के पौधे हैं जो कि बिल्कुल सीधे हैं और ऊंचे हैं। और growing up against the wall, और जो कहाँ बढ़ रहे हैं, अगेंस्ट द वॉल यानी कि दीवार के साथ साथ वो भी बढ़ रहे हैं। कौन, मैरीगोल्ड के पौधे। तो ये थी आपकी poem on my black board I can draw. तो देखिए इसके कुछ न्यू वर्ड हैं जैसे कि gates, gates, white, lead, chimneys, marigold और स्ट्रेट। इनके हमने आपको मीनिंग पहले बता दिए हैं। तो चलिए चैप्टर के कुछ क्वेश्चन आंसर हैं तो उनको कर लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है इसमें, how many windows does the house have in this poem. बोले कि इस पोएम में उस घर में कितनी विंडोज हैं, हमने काउंट की थी अभी। And where do the marigold grow, और जो मैरीगोल्ड हैं वो कहाँ ग्रो हो रहे हैं। तो इसके आंसर आपको मालूम होंगे। तो चलिए इनके आंसर को कर लेते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन था हमारा, how many window does the house have in this poem. इस पोएम में उस घर में कितनी विंडोज थी, तो कितनी थी हमने काउंट की थी, फाइव थी। तो उसका आंसर होगा there are five windows in the house, घर में पांच विंडोज थी। और उसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन था, <clears throat> सेकंड क्वेश्चन आया था कि where does, where do the marigold marigolds grow, जो मैरीगोल्ड्स थे वो कहाँ ग्रो हुए थे। तो the marigolds grow up against the wall, तो जो मैरीगोल्ड के पौधे थे वो वॉल के अगेंस्ट ही बढ़ रहे थे। तो यही क्वेश्चन आंसर। अब देखिए से अलाउड, देखिए इसमें कुछ वर्ड हैं जिनको आपने जोर जोर से पढ़ना है। जैसे कि पहला वर्ड है draw, drain, drip, brown, brain, brick, three, throw, threat, grow, grapes और ग्रे। इसके बाद देखिए अगला है Let's listen. तो आपने क्या करना है, every room become dirty if not clean, let's clean our classroom while singing the this poem. लेकिन अगर हम किसी भी कमरे को साफ नहीं करेंगे तो वो हमेशा गंदा रहेगा। तो आपको अपने क्लासरूम को साफ करते करते ये पोएम गानी है। पोएम क्या है? I am going to sweep the dirt away, I am going to sweep the dirt away, I am going to sweep the dirt away, hush hush hush. अब देखिए अगला है आपने <clears throat> let's write. तो देखिए यहाँ पर आपने क्या करना है, इसमें कुछ फिलअप फिल करने हैं। There are two rooms of the house, colour them based on this activity, complete the paragraph. देखिए यहाँ पर आपको दो कमरे दिए गए हैं, पहला रूम आपका ये वाला है और दूसरा रूम आपका ये वाला है। तो आपने इस कमरे में जो जो सामान रखा है उस हिसाब से आपने इसके फिल फिलअप्स करने, जैसे कि this is, ये कमरा क्या है आपको बताना है। इस कमरे में जो जो सामान रखा है उसको देखते हुए। तो देखिए हमने इसके फिलअप्स कर लिए हैं। इसमें कुछ सामान देखिए, जो ये कमरा है इसमें हमें एक बेड लगा हुआ दिख रहा है। देखिए आपको बेड दिख रहा होगा, इसमें यहाँ पे बेड दिख रहा है। तो इस हिसाब से हमने इस कमरे को एक बेडरूम, जब इसमें बेड लगा है तो इससे पता चल रहा है कि ये क्या है, एक बेडरूम है। This is my bedroom and it has one window, और इसमें क्या है, एक विंडो है। तो देखिए इसमें एक विंडो कहाँ पर है, ये रही window. And the colour of my bed is pink. तो इस वो कह रहा है कि मेरे बेड का कलर कैसा है, पिंक है। तो आप इसमें अपने मन मुताबिक कलर भर सकते हैं, कोई भी कलर ले सकते हैं और उसको आप उस इस पिक्चर को आप उससे कलर कर सकते हैं। जैसे कि हमने पिंक करा है तो हम इस बेड को पिंक कलर से यूँ पिंक कर सकते हैं। And there are three pictures on the wall, और इसकी वॉल पे, इसकी दीवार पे तीन पिक्चर्स लगी है। देखिए वन टू और थ्री। तो ऐसे आपने फिल करना है। तो ऐसे नेक्स्ट है देखिए, तो इसमें देखिए इसमें एक सोफ़ा, इस पिक्चर में हमें क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ एक सोफ़ा लगा है, सेंटर टेबल लगी है, तो जिससे ये पता चल रहा है कि ये एक लिविंग रूम है। तो हमने इसलिए लिखा है this is a living room, it has a sofa set in it. तो देखिए इसमें एक सोफ़ा सेट लगा हुआ है। एंड we watch TV, देखिए यहाँ पे टीवी लगा हुआ है, हियर हम यहाँ पर क्या देखते हैं, बैठ के टीवी देखते हैं। It has two curtains, देखिए यहाँ पे दो पर्दे लगे हैं, टू कर्टन्स लगे हैं। And it has a round table, और इसके बीच में एक गोल टेबल लगी हुई है, तो जिससे ये पता चल रहा है कि ये एक लिविंग रूम है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, using the picture as clue fill in the blanks. तो आपने यहाँ पर एक पिक्चर के रूप में क्लू दिया गया है, आपको वो फिल करना है। इसकी पहले पिक्चर है he is as busy as, मतलब कि वो इतना बिजी है जैसे कि ये किसका पिक्चर है, एक बी का है। तो बी बहुत बिजी रहती है अपने काम में, तो हम उसकी, उसको हम एक बी से उसको मान सकते हैं कि ये बी की तरह ही बिजी रहता है। ऐसी Raj is as slow as a snail, snail बहुत स्लो होता है, तो हम कह सकते हैं कि कोई राज लड़का है वो इतने धीरे काम करता है जैसे कि एक स्नेल करता है। और this is a pen as light है, और लेकिन एक पेन है इतना हल्का है जैसे कि कोई क्या है, एक पंख है, यानी कि एक फेदर की तरह। And my hair as black, और मेरे बाल इतने काले हैं जैसे कि क्या नाइट यानी रात की तरह। तो देखिए हम इसको फिल कर देते हैं। तो देखिए हमने ये फिल कर लिया है। He is busy as as a bee, Raj is snow slow as a snail, this is this pen is as light as a feather and my hair as black as a night. फिर देखिए अगला क्वेश्चन दिया है इसमें कि keep his mouth, ask your friend, आपने अपने फ्रेंड को कहना है कि keep your keep his mouth wide open, wide यानी कि पूरी तरह से खुल जाना, and keep his mouth half shut यानी कि आधा खोलना, आधा बंद करना, आधा खुला रहना, और फुली शट होता है यानी कि पूरी तरह से बंद होना। अब देखिए अगला करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है find the right sentence, read the pairs, read the pairs of sentence below, fill in the blanks in the second sentence with the opposite of the word in the in red. तो देखिए यहाँ पर एक कोई सेंटेंस दिया गया है और आपने उस सेंटेंस के लास्ट में जो रेड कलर का वर्ड है उसका अपोजिट आपने नेक्स्ट सेंटेंस में लिखना है। जैसे कि यहाँ पर सेंटेंस दिया हुआ था हमारा, देखिए पहला सेंटेंस था the boy is running very fast, तो जो लड़का है बहुत तेज दौड़ता है। अब देखिए फास्ट हमारा रेड कलर का है तो फास्ट का हमने अपोजिट लिखना है यहाँ, तो हमने फास्ट का अपोजिट यानी तेज, उसका अपोजिट होगा धीरे यानी कि स्लो। तो the boy is walking very slow, तो हमने यहाँ इसको स्लो फिल कर लिया है। फिर ऐसी है the clown is very happy, तो हैप्पी का अपोजिट होगा सैड, सैड यानी दुखी। The clown is very sad यानी बहुत दुखी है। The girl is walking on a loose rope, loose यानी कि ढीली, ढीली रस्सी पे चढ़ रही है। The girl is walking on a tight rope, यानी लूज का अपोजिट होगा आपका टाइट। तो ये हैं कुछ अपोजिट वर्ड्स जिससे हमने सेंटेंस बनाए। अब देखिए अगला है, अब देखिए change the change from singular to plural by adding E S, I E S और वी ई एस। देखिए यहाँ पर हमने सिंगुलर से प्लूरल में इसको चेंज करना है। तो देखिए इसमें एग्जांपल दे रखा है, जैसे कि कभी भी जिसके लास्ट में ओ आता है, तो देखिए यहाँ पे ओ आया है तो उनको उनके लास्ट में ओ को चेंज करके हम ई एस लगाते हैं। और जिन जिन वर्ड के लास्ट में वाई आता है उनके लास्ट में आई ई एस लग जाता है, और जिनके लास्ट में एफ या एफ ई आता है उनके लास्ट में हमारा वी ई एस लग जाता है। तो देखिए ऐसी हमने कुछ वर्ड बनाए, जैसे कि हीरो का हो जाएगा हीरोज, पटेटो का हो जाएगा पटेटोज, फ्लाई का हो जाएगा फ्लाइज, लेडी का हो जाएगा लेडीज, वोल्फ का हो जाएगा वोल्फ्स, और लोफ का हो जाएगा लोफ्स। देखिए <clears throat> तो ये हमारे वर्ड बन गए हैं। अब देखिए नीचे है fun time, can you crawl like a baby, crawl crawl crawl, can you hop like a grasshopper, hop hop hop, can you zoom like a aeroplane, zoom zoom zoom. तो ये हमारी पोएम थी और जो कि कंप्लीट हो गई है। I hope आप सभी को ये पोएम पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।